में आज हमारे साथ देख सकते हैं super star power star trending star मौजूद है आर्यन बाबू लिटिल स्टार। बड़े दिनों के बाद आज मुलाकात हुआ है, कैसे हैं?
सबसे पहले अ, Ganga News को मेरा प्रणाम और आज बहुत दिनों बाद अ, इस चैनल पे और अंकल से हम लोग मिल रहे हैं और मिल के बहुत अच्छा लग रहा है।
शूटिंग सेट पे पहुंचे हैं, किसका शूटिंग चल रहा है?
अभी अ, हम लोग का जेवीके एंटरटेनमेंट जो काफ़ी प्यारा चैनल है उस कंपनी का शूट चल रहा है अभी।
बहुत सारा फिल्म इतने छोटे से उम्र से आप लोग देखते होंगे और तमाम गाने एक से एक ब्लास्ट और स्टेज प्रोग्राम रोज के रोज, इतने छोटे से उम्र में कैसे कर लेते हैं आर्यन बाबू पिक्चर, गाने, स्टेज कैसे कर लेते हैं?
सबसे पहले अ, जितनी भी हमारी जनता का आशीर्वाद रहता है और आप जैसे गार्जियन का कि आज हम इतना आगे और बस आप सभी का आशीर्वाद बस ऐसे ही बना रहे।
अच्छा, कितना अभी तक पिक्चर कर चुके हैं?
अभी तक मैं बत्तीस फिल्मों में काम कर चुका हूँ।
किसके किसके साथ?
अभी मैं अ, पवन सर के साथ, खेसारी सर के साथ, अ, नीरव सर के साथ, आम्रपाली मैम के साथ, अ, कल्लू सर के साथ, अ, रितेश भैया के साथ, लगभग मतलब सबके साथ।
मतलब कि तौर पे कहें ना तो कोई भोजपुरी का ऐसा सुपर स्टार जी इसको मानते हैं, नीरव जी, पवन जी, खेसारी लाल, सभी के साथ पूरे हीरो हीरोइन जितने लोग हैं ना सबके साथ काम कर चुके हैं। अब पिक्चर भी इनका कई ब्लास्ट ब्लास्ट आ चुका है। अ, गाने कौन कौन से?
तो अ, बहुत सारे गाने आए हैं जिसमें से मेरा एक गाना अभी भी ट्रेंडिंग में चल रहा है जो देवसाई फिल्म से आया है और आप सभी ने काफी ज्यादा आशीर्वाद दिया उसको कि बबुआ के मुखड़ा लागे आ चांद जैसन, आ कृष्ण भागा भगवान जैसन हो, हे राजा जी, हे राजा जी, हे राजा जी, अखिया बनीला आसमान जैसन, कृष्ण भगवान जैसन हो, हे राजा जी, हीरो ऋतिक रो सन से बेटर हुई है बढ़िया कमन टेटर हुई है हो।
बहुत सुंदर गाते हैं, इनकी एक्टिंग, इनकी आवाज आप लोग सुनेंगे सुने होंगे और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कौन कौन लोग आर्यन बाबू को जानता है, क्योंकि चार साल पांच साल पहले ही हम बोल दिए थे कि सुपर स्टार होंगे आने वाले दिन के, लेकिन इनकी मेहनत, कड़ी मेहनत, दिन रात एक होना, पिक्चर में लगातार जाना और लगातार ये अपनी ऊंचाई जो है ना छूते जा रहे हैं, लेकिन एक दिन स्टार बनना है। अच्छा, आर्यन बाबू अभी स्टार बने कि नहीं?
अभी अ, तो स्ट्रगल ही चल रहा है अ, माता रानी के आशीर्वाद से आज मैं जो भी हूँ आप सभी के ही आशीर्वाद से हूँ और बस अब जैसे गार्जियन का हमारी जनता जनार्दन का आशीर्वाद ऐसे ही बना रहे।
जनता का तो प्यार मिल रहा है, तभी तो अभी ए, मतलब कि यहाँ तक पहुंचे जी। अभी तक आपके एज के लड़का एक भी जितने आप पिक्चर कर लिए, गाने कर लिए, स्टेज प्रोग्राम कर लिए, अभी तक कोई नहीं कर पाया है।
अरे बस हमारी जनता का जो आशीर्वाद है और आप जैसे लोगों का कि जब मैं शुरुआत किया था तो मुझे याद है आपने मुझे बहुत सपोर्ट किया था। और एक कलाकार को बढ़ाने में तो देखा जाए जनता के साथ साथ न्यूज़ का भी हाथ होता है, चैनल्स का भी हाथ होता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सभी ने शुरुआती दौर में मुझे इतना सपोर्ट किया।
नहीं आर्यन बाबू, ऐसा नहीं है जी, जिसके पास टैलेंट रहता है ना वही ऊंचाइयों को छू पाता है, जिसके पास टैलेंट नहीं रहेगा कहाँ से छू पाएगा। बहुत सारे लड़के आए हैं लेकिन आपके यहाँ इतना थोड़ी ना पहुंच पाए हैं अभी तक।
बस एक बात मैं कहूँगा कि टैलेंट के साथ साथ जो होता है प्रमोशन, संभालना उन चीज़ों को, उसके लिए आप सभी को और मैं अपने पिताजी को बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा कहना चाहूँगा, क्योंकि मुझसे भी काफ़ी अच्छे अच्छे टैलेंट वाले लड़के हैं, लेकिन वो इसलिए नहीं बढ़ पाते हैं क्योंकि उनको अपनी फैमिली का सपोर्ट नहीं मिलता, लेकिन मुझे मुझे अपनी पूरी फैमिली का सपोर्ट है और आज उन्हीं के बल बदौलत मैं इतने आगे बढ़ा हूँ।
हम्म। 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 अच्छा, सावन का महीना चल रहा है, सावन का कोई गीत भोले बाबा का?
बहुत प्यारा अभी गीत आया है कि हमरा के नहीं हर बोला लिए आमा, हमरा के नहीं हर बोला लिए आमा, भोला रोज भांग पी के करे ले डरामा, भोला रोज भांग पी के करे ले डरामा।
हम्म। अच्छा आर्यन बाबू छोटे हो, ये सवाल का जवाब दे सकते हो तो देना। अच्छा, भोले बाबा को सब लोग बदनाम कर दिया है, गायक लोग, सिंगर लोग ज्यादातर से कि भांग पीते हैं, गांजा पीते हैं, धतूर पीते हैं, तो कहाँ तक सही है कि शंकर भगवान ये सब यूज करते हैं?
देखिए, ये जो चीजें हैं हमारे पब्लिक की एंटरटेनमेंट के लिए बनी है और जो हमारे भोलेनाथ चीलम या ये सब चीज़ जो करते हैं, तो एक बात ये है कि जब उन्होंने विष पिया था उसके बाद उन्होंने किया उनको गले को ठंडक पहुंचाने के लिए, और ये एक टाइप का जैसे पारिवारिक टाइप का ये सॉन्ग रहता है और ये सब चीजें आपने देखी होंगी, लोग देखना भी बहुत पसंद करते हैं।
हाँ। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल,
शिव चर्चा में भी इन सारी चीजों का उल्लेखन किया गया है।
हर जगह, हर जगह।
हाँ, तो इसलिए गानों में भी हम लोग इस चीज को दर्शा, दर्शाते हैं, या फिर हिंदी जो गाने होते हैं, भोजपुरी या जो भी आ, मतलब शिव जी पे गाने आते हैं, अच्छे अच्छे गाने आते हैं और इन सारी चीजों को दर्शाया जाता है।
हाँ। तो आपको नहीं लगता कि शंकर भगवान है ये नशा पताई नहीं करते होंगे? लेकिन आपको नहीं बोल रहा हूँ, जितने आपसे पहले पुराने भी सिंगर है, गायक है, वो लोग भी बताते कि शंकर भगवान का प्रसाद है, भांग धतूर गांजा ये सब प्रसाद है।
तो ये ये सारी चीजें कोई कलाकार या कोई आदमी नहीं कहता है, ये सारी चीजें ग्रंथ में लिख, ग्रंथ में लिखी गई हैं, ग्रंथ में लिखा गया है।
तो हाँ। हम्म। ग्रंथ में कहाँ लिखा है? लिखा है।
हाँ, क्योंकि मैंने देखा है, आ, मैंने यूट्यूब पे भी एक बार देखा था, जो मैंने आपको बताया कि जब उन्होंने विष पिया था उसके बाद हाँ, विष पीने के बाद ही उन्होंने अपने गले को ठंड मतलब ठंड रखने के लिए, क्योंकि हमारे भोलेनाथ ऐसे इंसान हैं कि अ, लोगों को अ, सांप काट दे तो मर जाते हैं, उन्होंने तो डायरेक्ट जहर का मतलब अ, सेवन किया था इस धरती को बचाने के लिए।
विष तो पिए थे, विष तो पिए। हम्म, हम्म, हम्म,
कहा जाता है कि उसका अगर उस जहर का एक बूंद भी अगर धरती पर पड़ जाता तो धरती का उस दिन विनाश हो जाता, लेकिन हम सभी की भलाई के लिए उन्होंने अ, किया।
हम्म, हम्म, बहुत तेज हो गए आर्यन बाबू ना।
<laughs>
अच्छा, और नेक्स्ट कोई पिक्चर उक्चर क्या चल रहा है, कुछ तैयारी चल रहा है?
अभी अ, मेरी काफ़ी अच्छी फिल्म का ट्रेलर आया है जिसका नाम है दीदी नंबर वन, अ, जो हमारी भोजपुरी की सुपरस्टार एक्ट्रेस जिन्हें कहा जाता है रानी चटर्जी मैम के साथ है।
अच्छा। हाँ,
और अभी मेरी एक फिल्म अ, हमारे भोजपुरी के चॉकलेटी स्टार कल्लू भैया के साथ और रक्षा दी के साथ शूट हुई है, जिसका नाम है पापा के प्यार माई के दुलार। वो भी बहुत प्यारी फिल्म बनी है जो यूपी में शूट हुई थी और आप सभी के बीच बहुत जल्द आने वाली है।
अच्छा। क्या कुछ अ, सुनाना चाहेंगे कुछ डायलॉग के जो कि पिक्चर के जो सुनाते हैं आप?
अभी तो अ, पिक्चर में बहुत सारे डायलॉग है लेकिन अभी सुना नहीं सकते हैं। और अ, हाँ, पहले का
पहले का सुना दीजिए कुछ, या आप, आपको जो है याद कुछ अच्छा है तो वो वाला सुना।
अभी अ, मेरी एक फिल्म आई थी नीरव सर के साथ, जिसे आप सभी ने बहुत ज़्यादा आशीर्वाद दिया और उसका एक क्लिप था मेरा और आम्रपाली मैम का और नीरव सर का, जिसका भी लगभग पचास मिलियन गया था आप सभी के आशीर्वाद से, फेसबुक पे और यूट्यूब पे भी बहुत सारे आप सभी ने आशीर्वाद दिए। उसका मैं आप सभी को अ, एक लाइन डायलॉग जो है उसका करके दिखाता हूँ। का रे ते स्कूले से आ गईले? हाँ हम स्कूले से तो आ गइल बानी, लेकिन दोबारा स्कूले कबो ना जाए। वो कहे अच्छा अब तू ऐसे बोला तारा जैसे तारा के कुछ पते नहीं है। बोली दादाजी से, बोली पोल खोली तार। अरे बेटा का भइल, तारा के कुछ पता भी बा कि तारा गईला के बाद में डम्मा हमरा के कितना मुर्गा बना के मरले बिया? अरे बेटा वो कभी कभी गेहूं के संगे घुन पीसे पिसा जाला। सुना एकरा सामने जब का पिसाता नु, हमरा ओकरा से कोनो मतलब नहीं है। हम स्कूल में पढ़ाई करे खातिर जानी, पिटाई खातिर ना। समझा दी अपना मैडम के। हाँ
ये डायलॉग बताइए इनको, इतने छोटे हैं तब भी कहिए का डायलॉग है याद करके रखे हैं। और, और कोई डायलॉग कुछ सुनाना चाहेंगे?
अभी अ, मेरा खेसारी सर का डायलॉग जिसे लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं। आदरणीय प्रणाम, इस कोठी का अभिमान हनुमान प्रसाद के सादर प्रणाम। हे मठिया में आ सॉरी सॉरी गलती हो गया। ए घर में केहू बाजी नर चाहे मादा। आयो दादा कपड़वा आधा पैंटवा बेटोर ले ले बिया का रे। ए कौन हईस रे, ना ऊपर सलवार ना नीचे कमीज, ते केकर बेटी है से बदतमीज। माँ माँ ते हमार नकल काहे करत तारिस? अब बात ऐसा है ना कि हमारी माई नहीं है, तो जब हम माई माई सुनते हैं ना तो इमोशन थोड़ा खींच देते हैं। माँ माँ स्वीटी स्वीटी कौन पड़ा घुसाइल बा? आ प- पड़ा ना मालकिन, हई बेचारा घुसल बा। अच्छा अच्छा का काम बा तोरा के?
बात ऐसा है ना कि वो चौक पे जो हलवाई है ना चोखावा, वो कह रहा था आपके घर में रसोईया का जरूरत है तो हम ड्यूटी खींचने के लिए आ गए। अच्छा वो सब तो ठीक बा, खाना में का का बना लेवेला? हाँ कच्ची पक्की के पक्की पक्की, अध कच्ची का भी ट्रेनिंग जम के लिए है। अध कच्ची, अरे हाँ वह चाउमीन वाउमीन बर्गर पिज्जा। माई सुना ना, ये रसोई एकदम ठीक बा, एकरा के रखला। अच्छा ठीक बा, सुना महीना में रहना खाना फ्री, पाँच हजार रुपया दो सेट कपड़ा, ठीक बा? सब ठीक बा माता जी, सब ठीक बा, लेकिन हमार दूगो चीज बढ़ा देम काहे कि हमार ढेर फाटेला, ऊ का अंडर बियर दूगो।
<laughs> आप लोग जरूर बताइएगा कि आर्यन बाबू का जितने आप पिक्चर देखते हैं, चाहे अभी ये डायलॉग जो बोल रहे हैं थोड़ा सा मिस नहीं है। बताइए, इतना छोटा लड़का और इतना चीज कुछ याद रखना, ये अपने आप में बड़ी बात है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, शेयर भी कीजिएगा। हाँ, हाँ।
एकदम हम भी यही चाहेंगे कि आप सभी ने अब तक जितना Ganga News को प्यार दुलार दिया उससे दस गुना ज्यादा आशीर्वाद दीजिए और माता रानी करे कि अंकल आपका चैनल ऐसे ही आगे बढ़ता रहे और आप सभी का आशीर्वाद हम पर ऐसे ही बना रहे।
और कुछ अपने दिल की बात बताना चाहेंगे दर्शक के बीच में?
और बस यही कहना है कि जो भी मेरा गाना आ रहा है आप सभी उसे ज़्यादा से ज़्यादा आशीर्वाद दीजिए और काफ़ी सारे सॉन्ग्स आप सभी के बीच जो आने वाले हैं। और एक मेरा गाना जिसे आप सभी बहुत ज़्यादा अभी भी आशीर्वाद दे रहे हैं, जिसका नाम है कि सोझा जब आवेलू तू जनवा हो, अरे धड़कन बढ़ा देवेलू, आ सोझा जब आवेलू तू जनवा हो, अरे धड़कन बढ़ा देवेलू, कि तहरा आगे फीका सूरज चनवा हो, हाँ तुहरा आगे फीका सूरज चनवा हो, आ धड़कन बढ़ा देवेलू, आ सोझा जब आवेलू तू जनवा हो, आ धड़कन बढ़ा देवेलू।
गाने, इनके डायलॉग, इनके अंदाज को हम क्या कहें, जितना भी कहेंगे वो भी कम है। तो आप लोग जरूर बताइएगा हमारे आर्यन बाबू के लिए दो शब्द जरूर लिखिएगा कि आप लोग क्या सोचते हैं। और मैं बहुत पहले ही बता दिया था कि भोजपुरी के आने वाले दिनों के ये सुपरस्टार होंगे, क्योंकि जब जब पवन जी और खेसारी जी का जब समय खत्म होगा उसके बाद हमारे भोजपुरी के ये नन्हे जो कलाकार है ना, यही सुपरस्टार पावर स्टार आपको देखने के लिए मिलेंगे। पहले ही हम बता दिए थे। चलते चलते क्या कुछ कहना चाहेंगे अपने दर्शक के?
यही कहना है कि सावन आ चुका है तो सबको सावन की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी सावन और महादेव जी का आशीर्वाद आप सभी पे बना रहे।
तो चलिए, आप क्या कुछ सोचते हैं आर्यन बाबू के बारे में और इनके पिक्चर, इनके गाने के बारे में अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।
हर हर।